अगर अभी तक आपके csc सेंटर पे cctv कैमरा नहीं लगा तो आपको cctv कैमरा लगवा लेना चाहिए, क्योंकि अब यहाँ पे अनाउंस हो चुका है। अगर आपके csc सेंटर में cctv कैमरा नहीं लगा है और वहाँ जांच के लिए डीएम आते हैं तो आपका जो csc सेंटर है वो बंद कर दिया जाएगा, या आपका जो csc आईडी है, मतलब जो csc सेंटर आपने ले रखा है उसको फाइव पाँच साल के लिए ब्लैक लिस्ट में डाला भी जा सकता है। इसलिए आपको अपने csc सेंटर में cctv कैमरा लगवा लेना चाहिए। ये बहुत बड़ी अपडेट है, csc सेंटर से निकल करके आई है। पिछली बार क्या हुआ, पिछली बार भी एक अपडेट आई थी पर लोगों ने वहाँ पे अपने csc सेंटर पे कैमरा नहीं लगवाया था, तो बहुत सारे csc सेंटर जो हैं वहाँ पे बंद किए गए थे, बहुत सारे csc सेंटर वहाँ पे ब्लैक लिस्ट में डाल दिए गए थे। इसलिए आपसे भी दोस्तों रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपके csc सेंटर पे कैमरा नहीं लगे हुए हैं तो आपको क्या करना है, अपने csc सेंटर पे कैमरा लगवा लेना। इससे क्या होगा, आपके लिए भी सिक्योरिटी हो जाएगी। अगर आपके csc सेंटर पे नहीं लगा है तो आपके कोई भी आता है, क्या सामान रखा क्या नहीं रखा है, तो सारी चीज़ें आपके भी निगरानी में हो जाएंगी और आपके लिए ही बेनिफिट है। अगर आपके csc सेंटर पे कैमरा लगा है तो csc सेंटर वालों को बेनिफिट थोड़ी नहीं होगा, आपको ही बेनिफिट है उस csc सेंटर में कैमरा लगाने। csc सेंटर आपने केवल खोल ही नहीं रखा होगा, csc सेंटर के साथ और भी सारे काम होंगे, वहाँ पे भीड़ लगी होती होगी, क्या सामान किधर पड़ा हुआ है, तो इसलिए आपको क्या करना है, अपने csc सेंटर पे कैमरा लगवा लेना है। अगर आप यूपी से, मतलब यूपी में अगर लखनऊ से हैं, लखनऊ के आसपास क्षेत्र से हैं, तो अगर आप कैमरा लगवाना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमने डिस्क्रिप्शन में हमने नंबर दे दिया, आप वहाँ जाकर के हम फ़ोन कर सकते हैं। हम तो cctv कैमरे का काम कर रहे हैं, कम से कम आठ साल से यही cctv कैमरे की लाइन में लगे हुए हैं। और ये साथ में जनसेवा केंद्र भी खोल रखा है, यहाँ पे वीडियो भी बनाते हैं, वीडियो बनाते हैं, जनसेवा केंद्र का भी काम करते हैं। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आपके csc सेंटर में अगर कैमरा नहीं लगा है तो फटाफट कैमरा लगवा लेना चाहिए। बहुत बड़ी अपडेट csc सेंटर की तरफ से निकल करके आ चुकी है। आशा करता हूँ दोस्तों ये जानकारी को बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय Bharat, bye bye, love you all YouTube family.